इस प्रकार से आप सबके सहयोग से हमने छे माह में खास कर तीन माह में कुछ नेड़े किये थे तीन माह आप सबकी जानकारी में आचार सहीता के दर्मियान चले गए लेकिन उसके बावजूद भी सीमित दाइरे के अंदर जो सशासन की विवस्ता हो सकती है लोकसवा का इत्ता बड़ा चुनाओ कराना और जैसे मैंने पहले भी कहा था कि ये हमारे लिए बहुत बड़ी चुनूती थी लेकिन मैं आपका वियाभार मानता हूँ, सभी इससे जुड़े पक्षों का भी मानता हूँ और विपक्षी दल के लोगों का भी मानता हूँ कि सब के साथ मिलकर के चारो चरण के चुनाव में किसी भी जिले में ऐसी कोई घटना नहीं हुई जिससे हमारा ये लोकतंत्र का पावन पर्व कहीं कलंकित हो मुझे इस बात का संतोस है सभी पक्षों ने अपनी अपने धंसे चुनाव का प्रचार किया अभियान चलाए अलग-अलग आयजन हुए लेकिन इनाल सम्मिल करके ये पुरा आयजन सांती गुर्वर्वक जो मद्वदेश की पहचान है उस प्रकार से ये अपना रूप लेके इसने अपना बेहतर परिणाम दे करके संतोस व्यक्त करते हुए और एक और खास बात ये सश्वी प्रधान मंत्री को भी में धन्यवाद देता हूँ कि हमारे अपने इस लोकसवा के अच्छे परिणाम के बाद उनने अच्छे से प्रतिनित भी दिया है छे मंत्री हमारे राज्य से बनाये हैं इसमें तीन केबिनेट और तीन राज्य मंत्री छटा एल मुरुगन जो राज्य से आते हैं का आप मैंसे कई लोग जानते हैं कई नहीं लिख पाये थे तो मैंने इसलिए उस बारवार कोट किया मैं पहले बोल दूँ फिर विज़ा जाए जाए मानि प्रधार मंत्री ने जैसा हमारे इस चुनाओं के दर्मियान केंपेन किया था और MP के मन मोधी मोधी के मन में MP हमने सबने भी उनकी भावना के हिसाब से अलग-अलग काम को बहुत गती से बढ़ाया था आपकी जानकारी के लिए बता दूँ केन बेतवा लिंक योजना के माध्यम से विश्व का पहला नदी जोड़ो अभियान अपने इस मद्वेस और UP की धक्ति से प्रारंब होगा और इसी में हमने 12,000 और 5,000 दो लग-लग टेंडर इसके जारी भी कर दी है और वो स्विक्रती की सिदी में आगा है बड़ा बीच में फारेस्ट की लेंड का एक इसू था जिसके कारण से ये उल्जावा प्रकरण था लेकिन फारेस्ट को दूसरी लेंड उपलब्द करा करके हमने इसका जो बीच का संकट है उसको बाहर करने का प्रयास किया है मुझे एक और बात जानका है जित्ते वानन्द है कि पारवती कालिति चंबल योजना ये रायस्थान और मद्वदेश के बीच 20 साल से उल्जाव मसला था ततकालिन जल सकती मंत्री स्रीमान गजन सेकावत जी की मुझूदगी में मद्वदेश और रायस्थान के सीएम के साथ उनके अपने मंत्री गंड हमारे मंत्री गंड और असमने मिल करके 50-50 परसेंट के अधार पर पेतिस-पेतिस हजार करोड के अलग-अलग प्रकार से अपनी अपनी बोमी में उनके देमों की सरंखला बनाते वे ये बड़ा काम चालू किया जो बड़ी परियोजना है पिकेसी के नाम से इसका पूरा हमारा चंबल का मालवा का ये पश्चिमी मत्वदेश का हिस्सा गांधिशागर डेम जिसमें 50-50% की जलराशी के आधार पर बटवारा हुआ था लेकिन कुछ कमी रे गई उसके लिए भी हमने इस उठाए और इस पर बात कर रहे हैं कि जमीन हमारी जादा जा रही है और पाने का उपियोग हमको कम मिल रहा है तो हमारे किसानों की दृष् रतलाम नीमच इन जिलों के अंदर लिफ्ट एरिगेशन के माध्यम से इस पानी का उपियोपी हम करने वाले हैं जैसे में पहले बताया था दुबारा बता हुआ कि आस्टा तेसिल स्वीहर जिले में लगबक साथ हजार करोड का नया निवेस औदो कि निवेस गेल इंडिय प्राइवेट लिमिटेट के माध्यम से बड़ा प्रोजेक्ट हमारा आया है जिसके कारण से इथेन क्रेकर परियोजना के माध्यम से लगबक निर्मान अउध्य में 15,000 और बाद के अउध्य में लगबक 5,600 लोगों को रोजगार लंबे समय तक मिलेगा और इसके सहायक ब बाद में और लगने वाले हैं कुल मिला करके जैसे मद्व देश में 283 ओद्धोगी गाईयों को 508 हेक्टर भूमी हमने अवंटित की उज्जेन में मार्च मामे इरिजनल इंडस्ट्री कांक्लेव में एतिहसिक आयोजन किया जिसमें 12,000 क्रोड से अधिक के ठोस हैं और प्रदेश में 20,000 से लोगों को रोजगार मिलेगा एक लाख करोड से अधिक के निवेस प्रस्ताव भी इसी दर्मियान हमको मिले थी कांक्लेव में अन्य देशों के निवेसक भी आये लगबग 4,000 प्रतिनिरी आये और यह सिल्सला हम लगातार जारी रखने वाले हैं इसको रिजनल कांक्लेव के माध्यम से हम देख रहे हैं कि जहां भी हमारे जवल, पूर, गवालियर, रीवा, अलग-अलग और इंडस्ट्रिल बेल्ट भी डेवलेप होते जाएं अर्थ व्योस्ता के द्रश्टी से मधिवदेश का अपना जीएस्टी का कुल राजस्ट उननीस हजार इंकाणू करोड रुपया प्राप्त हुआ जो हमारे पिछले वर्स से 26 परसेंट जादा है इसले वर्स जो जीएस्टी कलेक्शन हुआ था उसमें 26 परसेंट हमने ज्यादा कलेक्शन किया है और जैसा कि आप जानते हो कि बड़ी धंजासी मिलती तो बड़े पेमाने को उसके भुश्य में लाव उठाए जाते हैं क्रसी के संबन में 24 25 में 6 लाग साधिक किसानों का 48 लाग मेट्रिक टन साधिक की घहों खरीदी हमने कर ली लेकिन इस बार चुकि रेट ही बहुत अच्छे हैं तो यह खरीदी वाला पार्ट हमारा हम भी यह चाहते हैं कि अगर किसानों का अच्छे रेट मिल रहें तो वो स्वयम का भी माल बेच ले अगर कोई भी कारण से उनको कठरे आती तो सरकार ने इसको लगातार बढ़ाते बढ़ाते जून के महने तक हम खरीदी कर रहे हैं आम तो पर मार्च में भी हमने दस मार्च के असपास खरीदी प्रारम कर दी इतनी लंबी खरीदी कभी नहीं चल हमने खरीदा उसमें 125 रुपे का बोनस हमारी सरकार के द्वारा दिया गया जैसा हमने कहा था कि कोई योजना बंदनी होगी और सभी योजनाओं को समान रूप से सरकार चालू रखेगी लाडली बेहना योजना के बारे में भी हमने वोई जो दिया गया बचन निभाया है लगातार हमारी एक करोड़ 29 लाग बेहनों के खाते में अभी तक 9455 करोड़ी की रासी का अंतरण हमारे द्वारा कर दिया गया इसी प्रकार से लाडली लक्ष्मी ओजना में छे माह में तियोत्तर एयर 880 लाडली बेहनाओं के खाते में बालिकाओं के 34 करोड़ की रासी अंतरित की गई रसोई गेस सिलेंडर के लिए 45 लाख उननब्भे अजार बेहनों के खाते में 118 करोड़ की रासी का अंतरण किया है आपकी जानकरी के लिए कि बेहनों को जो हमने कहा था कि 450 लुए में गेस सिलेंडर देंगे गरीब बेहनों को तो वो हम बराबर दे रहे हैं चुनाओं में बहुत जुड़ बोला गया कि यह नहीं दे रहे हैं हमने उनको चुनोती दे थी कि बताई यह पैसे जा रहा है कि न जा रहे है और यह मैंने बताया आपको के 118 करोड रुपया उनके खातों में गया है और छोटी मोटी रसंख्या नहीं है 45,90,000 लाडली बहने हैं जिनकी खाते में यह रसोई गेस का सिलेंडर का पईसा गया है शिक्षा के मामले में जैसे हमारी सरकार ने G.E.R. में देश के होसत से भी आगे अपना स्थान बनाया है राश्टी होसत से उसी प्रकार से नई शिक्षानिती में जैसे देश में सबसे पहले मदिवदेस आया था पच्पन एक्सिलेंस कालेज इसी सतर से पूरे प्रदेश में हम खोलने जाए जिसमें पीए मुतक्रस्ता महवद्याले में उन्नेयन में जिस दन से काम किया है और इसी इसे जुड़े वे 12 पास 75 परशेंट अंग लाने वाले 90 जार विध्यारतियों को लेप्टाप के लिए प्रती विध्यारती 25 जार पी राशी भी हम लोग देने वाले जिसके माद्यम से वो गुणवत्ता पून शिक्षा गरण कर सके उनके जीवन में ये लेप्टाप के माद्यम से नई तकनिक के अधरपर उनकी दक्षता और अच्छी बड़े रोजगार प्रदेश में चुनेवे 11,000 उम्मीदवारों को एक साथ उम्मीदवारी के एक साथ हमने न्यूक्ति पत्र दिये थी साथ लाग युवाओं के रोजगार दिवस के पांच हजार करोड के रिन रासी उनके व्यापार व्यवसाई के लिए उपलब्द कराई है और श्टाट अप को प्रोफ्टान कर रहा है आपकी जानकारी में कि खनीज से हमारा अपना प्रदेश सरसब्ज है ऐसे में खनीज के अधिक्तम ब्लाग पूरे देश में सबसे अदा कही निलाम हुए तो मद्वदेश को भारत सरकार ने लीडर आप इंडिया के नाते से नंबर वन की स्थिति में रखा सबसे अदा निलामी करने में मद्वदेश ने एक अपना विशेज सिस्थान बनाया आपकी जानकारी में हो गई सही कि हमारे पुलिस बेंड पूरे प्रदेश के कई जलों में खतम जैसे हो गए थे तो 26 जनवरी, 15 अगस्तिया, परेड, पुलिस दिवस, सहीद दिवस, ऐसे कई अवसर आते हैं जब पुलिस को पुलिस बेंड रखना चाहिए ऐसे में हमने विशेस अभियान चला करके हर जिल्ले में पुलिस बेंड के गठन की पहल कर दिये और इसी के कारण से लगबक पुरदेश के 1300 कला सादगों ने वंदे मात्रम की दून बजा करके टाल दरवार में भी संगीत का रिकार्ड मनाया था खजराओ उत्सों में पचास में रत्य में 1484 कथक कलाकरों ने सामुई प्रस्तिद्य के वर्ल्ड रिकार्ड बनाया है पुलिस थानों की सीमाएं भी बदल करके आजादी के बार पहली बार जनता के डिमांड के साथ से नजदी के पुलिस थानों के अंदर वो कंप्लेन करने जा सकते हैं उसकी सीमा बदलने के लिए हमने लिमिट बदल लई थी और थानों के गुणवत्ता अच्छी रहे इसलिए दस थाने भारत सरकार ने भी जो सिलेक्ट किये मुझे खुशी है कि देवास का हमारा थाना भारत सरकार के चुनेवे दस थानों में से भी एक आया है तो पुलिस की दक्षता और पुनवत्ता भारत सरकार के पेमाने पे भी अच्छे निकले इस पे भी हम काम कर रहे हैं इसी प्रकार से क्राफ्ट हैंडुलूं टूरिज्म विलेज का लोकारपन चंदेरी में असोक नगर में ग्राम प्रांटपूर में हुआ है और परिवजार भुपाल में गोलघर को आकर्सक रूप दे करके प्राचिन कलाओ को प्रोफसान देने का प्रयास भी टूरिजम बोर्ड के माधियम से बेस्ट टूरिजम के रूप में किया है आज ही मैंने अपने मंत्री मंदल के साथ बहुत सारे मसलोपे अलग-अलग प्रकार की पिछली सरकार के समय से लेकर आज सरकार के बीच में और अलग-अलग प्रकार के जो हमने प्रयोग किये हूं इसको नीचे उतारने की बात कही है जैसे हमारा गंगा जल गंगा समरक्षन लियान चल रहा है 3662 क्रोड की काम इस दर्मियान हो रहे है कल में बीते दिन गोल घर गड़ात में एक जल मंदिर में गया था पुरानी बावड़ी बहुत सुन्दर हो गई यह हमारे मंत्री राकेस जी के छेतर में था एक संग्राम सागर तालाब बहुत अच्छा हुआ है ऐसे अलग-अलग पूरे प्रदेश में महोल बनावा है और यह अभियान हम गंगा दसेरे तक चलाने वाले है जिसके माद्यम से जल सरचना है पुराने कुए, बावड़ी, तालाब, नदी, पोखर जल की सारी सरचनाओं का पुर्ण जीवन का काम करने का प्रयास कर रहा है कुल मिला करके काम तो बहुत सारे हैं लेकिन अभी कुछ और उनलेखने कामों के बारे में हमने भी बताया है कि इस सरकार के माद्यम से जितने काम अपन कर सकते हैं वो लाइन ओर्डर के दृष्टी से भी आपने देखा होगा कि सरकार ने अपने कुछ निर्णे किये हैं कोई घटना होई तो तकपरता से तुरंत घटी से कारवई करके सरकार ने अपनी जीवन्तता का भी प्रमान दिया है सुप्रिम कोर्ड की गाइडलाइन के अधर पर लाओड़ी स्फिकर के पर भी कारवई की गई है खुले में मांस मचली बेचने का भी प्रतिबंद का जो ओर्डर हमने दिया है उसके भी अच्छे रिजल्ट आये है सभी बर्ग ने इसका स्वागत किया है